पूर्फ प्रधानमंति अटल बिहारी वाजपई को भारत रतन से नवाज़ा जा रहा है। में देरी हुई। उसी वारानसी उसी कासी से बिस्मिल्ला खान जी को सहनाई जो बादक थे उनको भारत रतन दिया गया। और उसी कासी में पंडित मदन मौन मालवे जो एक सिक्षावित थे, राजनितिक गिते, एडोकेट थे, समाज सुधारक थे, प्रकर राष्टवादी थे, उनको आज मिला है, तो ऐसा नहीं है, यह जब सुनिष्चित होता है, तभी होता है, जब बातावरन होता है, तभी होता है, लेकिन जो कुछ भी हुआ, यह दोनों लोगों को भारत रतन देने का डिसिसन, यह बहुत अच्छा डिसिसन है और इसका देश में स्वागत ह हो रहा है, जब काफी लंबे समय से बीजेपी का चहरा रहे हैं, अटल जी के साथ को ऐसी मेमरेबल मूवमेंट रहाओ को याद रही हो, जिसको आप बताना चाहिए, अटल जी के साथ तो मैंने बहुत लंबे समय तक काम किया, और उन्होंने समय समय पर हम लोगों, हमारे ज पुष्टकों के बारे में चर्चा करते थे, लेखों के बारे में चर्चा करते थे, मुझे याद है कि एक बार उन्होंने मुझे को बुला करके, वो भी लगबग और टाइम था, जाड़े के समय में करीब ग्यारा, साड़े ग्यारा बजे रात उन्होंने बुला करके और सही पूछा जाए तो वो भारत के रत्न थे उनको तो भारत रत्न आज दिया गया है लेकिन वो तो प्रारम से ही भारत रत्न थे स्वास्थे अभी ठीक नहीं है तो ऐसे में अगर वो खुद भारत रतने लेते तो ज्यादा भैतर था कुछ काम ना करना चाहिए तेकिए अप उनके बारे में कुछ बोलने के लिए सब्द नहीं है हम लोगों के पास पिछले 25 दिशंबर को मैंने उनको देखा था और जब मैं लोटा था तो क्यों आखों में आशू किया लोगों कुछ नहीं था तो अब उनकर कुछ बोलना मुश्किल है तो बिल्कुल अटल विहारी वाश्वी पहले से ही भारत रतन ते बले ही उन्हें भारत रतन से अब नवाजा जा रहा हो लेकिन अगर बात उनके स्वास्तिक ही की जाए तो कहीं न कहीं बीजेपी में ये गम्हीन का मोहौल है कैमरापसन अंकित कौशिक के साथ शेगूफी खान मुंसिफ टीवी दिल्ली